और बात ग्रामेड ओलम्पिक्स की तो राजस्थान में ग्रामेड ओलम्पिक्स गेम्स जिस दिन से प्रदेश में शिरू हुए हैं उस दिन से ही प्रदेश भर में आपको वता दे कि इसको लेकर उत्साह दीखने को मिल रहा है प्रताबगड के अतिरिक्त जिला कलेक्टर अभिमन्यो सिंग कुंतल ने इसको लेकार एक गीप भी लिख डाला है इसको तयार करके सूबे के मुख्यमंत्री तक उन्होंने खुश कर दिया है राजीव गांधी ग्रामीन ओलंपिक गेम्स को प्रमोट करने के लिए प्रताबगड के स्टिम अभिमन्यो सिंग कुंतल ने अनूठी पहल की है उन्होंने ओलंपिक को लेकर एक गीत लिखा है इस गीत को अपने और कलेक्टर सौरब स्वामी की मदद से बड़े स्तरपर कमपोज भी करवाया है प्रताबगड जिले में ही इस गाने को फिल्माया भी गया है खुद सियम ने इस गीत का अनाबरण कर इस गीत को प्रदेश भर में दिखाने के लिए इस विडियो को सियमो में मंगवाया है संगीत और स्वर के साथ इस विडियो को देखकर सियम अशूग गहलोत भी एडियम कुंतल की प्रशंसा करने से खुद को रोक नहीं पाए प्रताबगण कलेक्टर सौरब स्वामी को सियम ने विशेश रूप से इस विडियो और गीत के लिए बढ़ाई दी है ये गीत अब सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है इसे खोब पसंद और शेर भी किया जा रहा है जागरुकता के लिए की गई इस रुपहल को हर कोई सराहा रहा है एडियम अभिमन्यू सिंग कुंतल ने बताया कि खेल रहा है गीत को लिखने की मुख्य वज़ा ग्रामीन अंचल में खेलों की भावना को दर्शाया जा सके और लोग खेलों के प्रतीज जागरुक हो सके उन्होंने बताया कि इस गीत को लिखने के बाद उन्होंने इसे अपने स्तर पर तयार कर इसका फिलमानकन करवाया यह गाना ग्रामीन अलम्पिक्स के अंदर जो खेल भावना को दर्शाते हुए प्रतापगड में कितने अच्छे से इन खेलों को खेला गया उनको दर्शाते हुए उनके विद्वल्स देते हुए वो बनाया गया और इस गाने को जो है काफी आगे सराहा है एडियम अभिमन्यू सिंग कुंतल के लिखे इस गाने को पहचान दिलाने के लिए प्रतापगड कलेक्टर सौरब स्वामी की कोशिश भी सराहानिय रही है दादा खेले पोता खेले खेले राजस्थान को जब सीम अशोग गहलोत ने सुना और देखा तो उनकी खुशी नहीं थम रही थी उन्होंने जिला प्रशासन और राजस्थान भर में इस गीत के प्रचार प्रसार के लिए भी कहा संगीत का जादू कुछ अलग ही होता है और अभिमन्यू सिंग दुआरा लिखे इस गीत और इस पर फिल्माय विडियो ने सब को खेलों से जोडने में एहम भूमिका निभाई है विवेक उपाद्ध है जी मीडिया प्रताब कर